तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर क्यों बड़ी गवरारी है कानपूर देहाज चनपत की जिला कारागार में संदिक्त परिस्थितियों में एक बंदी आसीस का सव जेल के अंदर फासी से लटकता मिला आसीस एक किशोरी से दुषकर्म के मामले में नियायाले कानपूर देहाज द्वारा सुनाई की 20 साल की सजा काट रहा था कैदी जनपत के बरवर्थाना छेट के अंगत पूर कर रहने वाला था मौत के पास जेल के अद्कारियों ने अफसरों वा मृतक के परिजनों को बंदी की मौत की सूचना दी वही परिजनों ने बौके पर पहुचकर जेल परिशासन पर हत्या कर सव लगाने का रोप लगाया है जैसे ही इस घर्टना की जानकारी पुलिस ने मृतक कैदी के परिजनों को दी तो उन्होंने वहां आकर हंगामा शुरू कर दिया जेल अदकारी के आवास को घेराओ करते हुए परिजनों ने जेल अदकारी उपर हत्या कर लगाने का रोप भी लगाया है घंटों की मसकत के बाद जिला परिशासन ने किसी तरह उन्हें समझा बुजा कर सांध कराया पंचनामकर पुलिस ने सब को पोस्मॉटम के लिए बेज दिया है हमार लड़का मार नाज़ाई सकता है हमाई पर हम गया तक पुसके ऊपर सखो रहा है तुम्हें यो पता है तो तुम्हें कावें पता है तो उन्हें लगवाद आई पासी मरवादाओ। आपको किसके उपर सुआ रहे हैं। जेल वाले ने मरवाओ है। अमित क्या है पुरा मामदा। आज एक सफाहस वर्ष के कैदी जो हिंसाच शीहतर और फॉक्सों में जेल में बंधा। वो उसके बारे में सुचना मिली कि उसने जेल में पासिलाया कर ली। इस सुचना पर सबका पोश्माटन कराया जा रहा है। और अन्य जोगुदी करवाई भी उकड़ाई जा रही है। जिसमें एक और वो यकने तत्थ है कि जो कैदी था उसको 20 वर्ष की सजा भी। पिछले एक सफाहपुर्म उसको 20 वर्ष की सजा मिल गई थी। और जिलपुरस्था रहा कहना है कि दृहाई जिप्रे संवे कट रहा है। अभी अन्य बस्त्स्मों पे जानकारी की जानेगी जो पी अन्य बसकानेगी अधैने देखराजीinta धन्य एकशों